हाय, आज हम लोग बात करेंगे एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर्स के बारे में। तो उसके लिए हम लोग अपने पाइथन वाले फोल्डर के अंदर चले जाते हैं और यहाँ पे वी एस कोड को ओपन कर लेते हैं, ओपन विथ कोड। ओके, तो वी एस कोड को ओपन तब तक होने देते हैं। ओके, तो और हम लोग यहाँ पे एक फ़ाइल बनाते हैं एस्केप, एस्केप डॉट पाई के नाम से, और आ, नाम कुछ भी हो सकता है, बस डॉट पी वाई इसका एक्सटेंशन होना चाहिए पाइथन के लिए। अगर पाइथन यूज़ करना है तो डॉट पी वाई नाम का एक्सटेंशन होना चाहिए। तो अब हम लोग बात करेंगे एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर्स आखिर होता क्या है। तो ये एक सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर होता है बैकस्लैश के बाद, मतलब ये बैकस्लैश के बाद हम लोग अगर टी लिख दे, एन लिख देते हैं तो ये क्या हो गया, ये एक कैरेक्टर बन जाता है। या हम लोग बैकस्लैश के बाद टी लिख देते हैं तो ये, एक सेकेंड, ये क्या हो गया, हाँ, या हम लोग बैकस्लैश के बाद टी लिख देते हैं तो ये भी क्या हो जाता है, ये एक कैरेक्टर बन जाता है। मतलब क्या, ये एक पाइथन में कैरेक्टर है जिसका नाम होता है एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर, ठीक है। या हम लोग बैकस्लैश के बाद एक कोट लगा देते हैं, एक कोट मेरे को डिलीट करना है सिर्फ, ठीक है, एक कोट लगा देते हैं तो ये क्या हो जाता है, ये एक कैरेक्टर बन जाता है, ठीक है। या हम लोग बैकस्लैश के बाद डबल कोट लगाते हैं तो, तो ये भी क्या होता है, ये भी एक कैरेक्टर बन जाता है, ठीक है। या backslash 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 black backslash, तो ये भी क्या है, ये भी एक कैरेक्टर है, ठीक है। और इस सब के बाद हम इस सब के बारे में हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि ये सब जो है वो एक कैरेक्टर होता है और जिसका नाम होता है एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर, ठीक है, एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर। अब इसका देखो यूज़ किस लिए, यूज़ किस लिए करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक स्ट्रिंग बनाते हैं नेम के नाम से, ठीक है। मैं हमेशा नेम के नाम से बनाता हूँ, तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि हम लोग सिर्फ नेम के नेम के नाम से बना सकते हैं। इसका जो रूल होता है वेरिएबल के, वेरिएबल के बनाने का, इसके बारे में हम लोग एक वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले एक वेरिएबल का नाम बना लेते हैं नेम, और उसमें हम लोग एक वैल्यू डाल देते हैं Tribhuvan Sharma is a is a गुड बॉय, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखा हूँ कि Tribhuvan Sharma is a good boy. तो ये क्या हुआ, ये एक स्ट्रिंग हुआ, और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये इसको प्रिंट कर दूंगा, प्रिंट नेम। तो मैंने क्या करा, मैंने एक वेरिएबल बनाया नाम नेम के नाम से, और उसमें वैल्यू डाली एक स्ट्रिंग लिटरल जिस, जिसमें लिखा हुआ है Tribhuvan Sharma is a good boy, और मैंने उसको कर दिया प्रिंट, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि जो Tribhuvan Sharma is a good boy है ना, इसके बीच में इसके बाद एक न्यू लाइन आए, न्यू लाइन आए। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे एक इंटर लगा दूंगा, लेकिन ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक एरर, क्योंकि अब पाइथन बोलेगा कि देखो मेरे को यहाँ तो मिल गया डबल कोट, लेकिन मेरे को डबल कोट चाहिए इसी लाइन में, इसी लाइन में मेरे को क्या चाहिए, मेरे को डबल कोट चाहिए, लेकिन यहाँ तो डबल कोट नहीं है, इस लाइन में डबल कोट नहीं है, लाइन तो दूसरी लाइन में डबल कोट है। तो डबल कोट जो है हम लोग एक लाइन में शुरू, जिस लाइन में शुरू करते हैं उसी लाइन में लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग ऐसा भी चाहते हैं कि हमारा जो लाइन है वो दूसरे लाइन में प्रिंट हो, जैसे कि, जैसे कि एक बार मैं फिर से समझाता हूँ। जैसे कि मेरा एक स्ट्रिंग है और मैंने इसको करा प्रिंट, तो यहाँ देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है Tribhuvan Sharma is a good boy, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये ऐसा लिख के आए कि त्रिभुवन शर्मा एक, एक लाइन में लिख के आए और इज़ अ गुड बॉय जो है वो दूसरे लाइन में लिख के आए, ठीक है। मतलब एक ही लाइन में लिखा हुआ स्ट्रिंग दूसरे लाइन में लिख के आए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ बैकस्लैश, बैकस्लैश एन का। बैकस्लैश एन का मतलब होता है न्यू लाइन, बैकस्लैश एन का मतलब होता है न्यू लाइन। मैं यहाँ पे सबका मतलब भी लिखते जाता हूँ, ठीक है। बैकस्लैश एन का मतलब होता है न्यू लाइन। जैसे जैसे मैं समझाते जाऊँगा वैसे वैसे मैं सबका मतलब लिखते जाऊंगा। तो मैं जब इसको अब रन करूंगा तो क्या होगा कि त्रिभुवन शर्मा पहले प्रिंट होगा और इज़ अ गुड बॉय बाद में प्रिंट होगा। मतलब मेरे को क्या हुआ, इसके बाद एक न्यू लाइन मिल गया, ठीक है, ओके। अब मैं इसी को प्रिंट, इसी को कॉपी करके यहाँ पे प्रिंट कर देता हूँ, बेसिकली पेस्ट कर देता हूँ। अब मैं क्या चाहता हूँ, अब मैं ये नहीं चाहता हूँ कि मेरे को न्यू लाइन मिले, अब मैं चाहता हूँ कि मुझे एक टैब मिले, मुझे एक टैब मिले, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि मेरे को यहाँ पे एक टैब मिले, यहाँ पे एक टैब मिले, यहाँ पे एक टैब मिले, यहाँ पे एक टैब मिले और यहाँ पे एक टैब मिले, मतलब हर एक वर्ड के बाद एक एक टैब मिले। तो क्या मैं हर, हर एक के पास जाके, अ, चार स्पेस दूंगा, हर एक कैपिटल, हर एक लेटर के बाद मैं क्या मैं चार स्पेस दूंगा? ऐसा करूंगा मैं हर एक लेटर के बाद क्या मैं चार स्पेस दूंगा? नहीं, हम लोग ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे वो पहले बताता हूँ। सबसे पहले तो जितने भी स्पेस मैंने दिया है उसको हटा लेंगे, ठीक है, और यूज़ करेंगे बैकस्लैश टी का। बैकस्लैश टी का मतलब होता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, बैकस्लैश टी का मतलब होता है टैब, ठीक है। टैब मतलब, इसका मतलब है ऐसे करके लिख देता हूँ, इक्वल टू टैब मतलब होता है इक्वल टू फोर स्पेसेस, मतलब एक टैब चार स्पेस के बराबर होता है। तो मैं यहाँ पे एक टैब दे दिया, मैं चाहता हूँ यहाँ पे भी एक टैब आए, तो मैं यहाँ पे बैकस्लैश टी लिखूंगा। वैसे ही मैं इसको कर लेता हूँ कॉपी, ताकि मैं बैकस्लैश टी भी ज़्यादा बार ना लिखूँ। यहाँ पे जाके मैं कंट्रोल प्लस वी कर दूंगा, यहाँ पे मैं जाके कंट्रोल प्लस वी कर दूंगा, और यहाँ पे मैं जाके कंट्रोल प्लस वी कर दूंगा। अब मैं जब इसको रन करूँगा, जब मैं इसको रन करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हो हर हर वर्ड के बाद एक टैब का जितना स्पेस आया। अगर इसको, इस स्पेस को गिनोगे ना तो एक दो तीन चार, चार स्पेस उनको दिखेंगे। इसके और इसके बीच के स्पेस गिनोगे ना तो चार स्पेस दिखेंगे, इसके और इसके बीच के स्पेस गिनोगे तो चार स्पेस दिखेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि हर एक वर्ड के बाद एक टैब आ रहा है। तो बैकस्लैश टी का मतलब क्या होता है, एक टैब। ओके, अब इन दोनों को हम लोग कर लेते हैं कमेंट, ठीक है। मैंने कमेंट्स के बारे में बता दिया, कमेंट्स क्या होता है। अब बात करते हैं ये थर्ड वाला, ये बैकस्लैश और सिंगल कॉमा क्या है, ठीक है। अब मैं, मैं एक यही वाला लिखता हूँ, ठीक है। मैं इसी को कर लेता हूँ कॉपी और इसी को कर लेता हूँ पेस्ट और यहाँ पे कर लेता हूँ अनकमेंट। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं त्रिभुवन शर्मा को सिंगल कोट में लिखूंगा, ठीक है, सिंगल कोट में, डबल कोट में नहीं, अब इस बार सिंगल कोट में लिखूंगा, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ त्रिभुवन शर्मा में त्रिभुवन शर्मा नहीं लिखना, ठीक है, त्रिभुवन शर्मा नहीं लिखना, मैं लिखता हूँ, लिखना चाहता हूँ Tribhuvan is a good boy, Tribhuvan is a good boy. और त्रिभुवन मुझे लिखने के लिए एक ऐसे लिखने की ज़रूरत है, मतलब मुझे यहाँ पे ये जो सिंगल सिंगल कोट है उसको लिखना है, ठीक है। लेकिन क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, मतलब मेरा स्ट्रिंग भी सिंगल कोट से शुरू हो रहा है, यहाँ पे मेरा स्ट्रिंग भी सिंगल कोट से शुरू हो रहा है और मैं यहाँ पे बीच में सिंगल कोट यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन पाइथन को कैसे पता चलेगा कि हमारा स्ट्रिंग कहाँ पे ख़त्म हो रहा है? पाइथन को लगेगा कि हमारा स्ट्रिंग जो है वो यहाँ से शुरू हो रहा है और यहाँ पे ख़त्म हो जा रहा है, ठीक है। तो ये सिंगल कोट क्या है यार, नहीं, फिर इसके बाद ये क्या है, उसके बाद ये जो इतना है वो क्या है, ठीक है। वो तो बोलेगा ये क्या है। जब हमारा स्ट्रिंग यहाँ से शुरू हुआ यहीं पे ख़त्म हुआ तो फिर इसके आगे ये क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे बैकस्लैश अगर हम लोग लगा देंगे तो इसका मतलब हो गया कि ये जो है वो एक बैक escape sequence कैरेक्टर है, ठीक है। और escape sequence कैरेक्टर होने का हमारा ये फ़ायदा है कि अब ये ये स्ट्रिंग सिंगल कोट नहीं मानेगा, अब ये एक escape sequence कैरेक्टर मानेगा, इसको सिंगल कोट नहीं मानेगा, सिंगल escape sequence नहीं मानेगा, मतलब escape sequence मानेगा, इसको सिंगल कोट नहीं मानेगा, ठीक है। अब जब हम इसको प्रिंट करेंगे तो हमारा जो रिजल्ट होगा वो वही होगा, मतलब सिंगल कोट ही होगा। लेकिन यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कुछ और है, प्रिंट कुछ और हो रहा है, ठीक है। तो बैकस्लैश कोट का मतलब है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सिंगल कोट बिटवीन स्ट्रिंग, ठीक है, single quote between a string. और बेसिकली बिल्कुल सेम टू सेम हमारा डबल कोट का भी काम है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अगर डबल कोट से मेरा स्ट्रिंग लिखा हुआ होता, अगर मेरा स्ट्रिंग डबल कोट से लिखा हुआ होता और मैं बीच में चाहता हूँ डबल कोट लेना, तो मैं बैक स्लैश डबल कोट का यूज़ करूँगा। इससे क्या होगा, मेरे स्ट्रिंग के बीच में डबल कोट आ जाएगा, ठीक है। डबल कोट के बारे में भी हो गया, इसके बारे में बिल्कुल यही लिख देते हैं, बिल्कुल सेम ही होगा, बिल्कुल यही होगा, सिंगल कोट नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ पे होगा double quote, double quote between a string. मतलब अगर एक स्ट्रिंग के बीच में हमें डबल कोट देना हो तो हम लोग बैकस्लैश डबल कोट का यूज करेंगे, ठीक है। अब क्या बचा, अब बचा बैकस्लैश बैकस्लैश का, ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है, बताता हूँ इसके बारे में। इसको सबसे पहले हम लोग कर लेते हैं कमेंट, और हम लोग बात करते हैं बैकस्लैश बैकस्लैश के बारे में। तो बैकस्लैश बैकस्लैश के बारे में बेसिकली ये, मैं कोई एक स्ट्रिंग लिखता हूँ, बिटवीन स्ट्रिंग नहीं नहीं नहीं, ये नहीं है, मैं इसी को करूँगा यार, ठीक है, और इसको कर लूँगा अनकमेंट, ओके। और यहाँ पे मैं जो ये है ना वो हटा देना चाहता हूँ, त्रिभुवन ही लिखना चाहता हूँ मैं, त्रिभुवन शर्मा ही लिखना चाहता हूँ, ए आर एम ए, ठीक है, मैं त्रिभुवन शर्मा ही लिखना चाहता हूँ। तो ठीक है, एक ने नाम नाम नेम नाम का एक वेरिएबल है जिसकी वैल्यू है Tribhuvan Sharma is a good boy, और मैं उसको कर रहा हूँ प्रिंट, ठीक है। मैं बस इतना ही कर रहा हूँ। मैं करना आप क्या चाहता हूँ वो सुन, मैं करना चाहता हूँ कि त्रिभुवन शर्मा के बाद ना, त्रिभुवन शर्मा के बाद कुछ ऐसे करके प्रिंट आए, Tribhuvan slash Sharma slash is slash a slash good slash boy. मैं चाहता हूँ कि ऐसे करके प्रिंट है, प्रिंट हो, ठीक है। अब इस, इसको प्रिंट करने के लिए मैं हर जगह बैकस्लैश लगाऊंगा, बैकस्लैश लगा दिया, यहाँ भी लगा दिया बैकस्लैश, यहाँ भी, यहाँ पे भी लगा दिया बैकस्लैश, यहाँ पे भी लगा दिया बैकस्लैश, यहाँ पे भी लगा दिया बैकस्लैश। अब मैं जब इसको रन करता हूँ ना, अब मैं जब इसको रन करता हूँ तो देखो, तो देखो क्या हुआ, तो आ रहा है हमारे लिए एक एरर, हमारे लिए एक, एक मज़ेदार एरर आ रहा है, वो आ रहा है सिंटेक्स एरर। मतलब कि ये जो कैरेक्टर है ना, unexpected character after line concatenation character, मतलब कि ये जो तुम कैरेक्टर लिख रहे हो वो गलत है। लेकिन मैं इसको प्रिंट करना चाहता हूँ, मैं इसको ऐसे प्रिंट करना चाहता हूँ, तो मैं ऐसा क्या करूँ कि मेरा ऐसे प्रिंट हो, ठीक है। मैं जब इसको बैकस्लैश सिर्फ, मैं सिर्फ बैकस्लैश लिख रहा हूँ तो मेरे लिए आ रहा है एक एरर, और उस एरर का नाम है सिंटैक्स एरर, ठीक है। उस एरर का नाम है सिंटैक्स एरर, मतलब मैं यहाँ पे ऐसे नहीं लिख सकता हूँ, ठीक है। तो मैं सिर्फ एक बैकस्लैश देने के लिए दो बैकस्लैश का यूज़ करूँगा। फिर से सुनो, मैं चाहता हूँ एक स्ट्रिंग के बीच में बैकस्लैश यूज़ करना, मैं चाहता हूँ एक स्ट्रिंग के बीच में बैकस्लैश यूज़ करना, तो मैं सिर्फ एक बैकस्लैश नहीं, मैं दो बैकस्लैश लगाऊंगा। अब देखते हैं क्या दो बैकस्लैश लगाने के बाद हमारा प्रोग्राम सही चल रहा है। Just check it, check it. मैं हर जगह दो बैकस्लैश लगाऊंगा, दो बैकस्लैश लगाऊंगा, दो बैकस्लैश लगाऊंगा, ओके। अब मैं जब इसको रन कर रहा हूँ तो क्या हो रहा है, ओके, मुझे करना है इसको कमेंट सबसे पहले इस लाइन को, ठीक है, ताकि रन ना करे। अब मैं रन कर रहा हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो यार कि मैं जो प्रिंट करना चाहता हूँ बिल्कुल वैसे ही प्रिंट हो गया है, ठीक है। तो बैकस्लैश का क्या काम था? बैकस्लैश का काम था, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ to print backslash in string. Okay, मतलब एक स्ट्रिंग के बीच में बैकस्लैश प्रिंट करने का काम ही हमारा बैकस्लैश कहता है, करता है। मैं क्या करता हूँ, मैं इस ये डबल बैकस्लैश को एक बार फिर से समझा देता हूँ, ठीक है। चलो चलो फिर से समझते हैं। तो मेरे पास एक स्ट्रिंग है, ठीक है, मेरे पास है एक स्ट्रिंग और उस स्ट्रिंग में है एक नाम लिखा हुआ, एक नाम लिखा हुआ है और वो नाम है क्या है, लिख देते हैं किशन कुमार, ठीक है। वो स्ट्रिंग में नाम लिखा हुआ है किशन कुमार। मैं चाहता हूँ इसको प्रिंट करना, मैं इसको प्रिंट करना चाहता हूँ। मैं कर दिया इसको प्रिंट। अब मैं जब इसको रन करूँगा तो किशन कुमार यार अच्छे से प्रिंट हो गया। अब मेरे से कोई कहा कि किशन कुमार मुझे प्रिंट नहीं करना, मुझे प्रिंट करना है ऐसे, मुझे प्रिंट करना है सबसे पहले किशन आए, फिर बैकस्लैश आए, देन कुमार आए, ठीक है। मैं चाहता हूँ ऐसे प्रिंट करना। कैसे प्रिंट कर सकते हैं हम लोग ऐसे? तो इसके लिए कोई क्या, अगर कोई एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर के बारे में नहीं जानता है और तो वो क्या बोलेगा, वो बोलेगा कि यहाँ पे लगा दो एक बैकस्लैश, ठीक है। सबसे पहले इस लाइन को कमेंट कर लेते हैं ताकि जो हमारा एरर है वो ना आए, उसके लिए हम लोग कमेंट यूज़ करेंगे, ठीक है। अब मैं ऐसे यूज़ कर रहा हूँ, जब मैं इसको रन करूँगा तो देखो तो हमारे लिए आ गया है एक एरर। वो एरर क्या है? वो एरर बेसिकली ये है कि हम लोग ऐसे नहीं लिख सकते हैं, ठीक है, इनवैलिड एस्केप सीक्वेंस। यहाँ पे देखो, यहाँ पे बेसिकली मेन चीज़ है, यहाँ पे सिंटेक्स, सिंटेक्स हुआ नहीं लिखा और यहाँ पे लिखा हुआ है इनवैलिड एस्केप सीक्वेंस, मतलब जो एस्केप सीक्वेंस हम लोगों ने यूज़ करा है वो इनवैलिड है। वो सिर्फ स्लैश क्या होता है, स्लैश के बाद भी तो कुछ, कुछ होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें सिर्फ स्लैश यूज़ करने के लिए दो बार स्लैश लिखते हैं। दो बार स्लैश लिखने का मतलब है, दो बार स्लैश लिखने का मतलब है एक्स, एक स्लैश, समझे। मैं इसको कॉपी करता हूँ यहाँ से और यहाँ पे करता हूँ पेस्ट।
यहाँ पे मैंने जो दो स्लैश लिखा है ना, दो बैक स्लैश, वो हमारे एक बैक स्लैश के बराबर है, ठीक है। और एक चीज़ और, एक चीज़ और जो मुझे यहाँ पे बताना है, वो बताना है कि ये इस स्ट्रिंग का लेंथ कितना होगा। अगर मैं इस स्ट्रिंग का लेंथ देखूं, मैं यहाँ लेंथ प्रिंट करूं इस स्ट्रिंग का, तो इस स्ट्रिंग का लेंथ कितना होगा? अगर हम लोग गिनते हैं इस स्ट्रिंग के लेंथ को तो कितना हो आता है? आता है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। पंद्रह मतलब इस स्ट्रिंग का लेंथ कितना होना चाहिए? पंद्रह। लेकिन जब हम लोग इसको रन करते हैं तो आता है चौदह। ऐसा कैसे हो सकता है यार? तो एक बात यहाँ पे नोट करना कि escape sequence कैरेक्टर दिखते तो एक कैरेक्टर से ज़्यादा है, लेकिन जब हम लोग उसका लेंथ, लेंथ प्रिंट करते हैं तो वो एक, एक कैरेक्टर के बराबर होता है। मतलब escape sequence character comprises a more than one character but representing, representing character when use within a string is only one character. इसका मतलब मैं फिर से बताता हूँ, escape sequence character दिखते तो दो कैरेक्टर हैं, दो कैरेक्टर या दो से ज़्यादा कैरेक्टर की तरह हैं, जैसे backslash T, backslash B, backslash, backslash, दो कैरेक्टर से, दो कैरेक्टर या दो कैरेक्टर से ज़्यादा की तरह दिखते हैं, लेकिन वो होते, मतलब उनका जो लेंथ होता है वो सिर्फ एक कैरेक्टर का होता है, ठीक है। मैं यहाँ पे नोट करके लिख देता हूँ क्योंकि ये चीज़ मेरे हिसाब से थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है और अगर कोई क्वेश्चन पूछेगा तो यहीं से पूछेगा, मैं भी इसी से पूछता हूँ। अगर escape sequence character से कोई भी क्वेश्चन पूछने का हुआ तो मैं सबसे पहले यही पूछूंगा, क्योंकि बाकी बैकस्लैश एन क्या होता है, न्यू लाइन देता है, तो सबको पता होता है, ठीक है। तो it looks like more than two character but its length is only one या treated as, treated as one, एक सेकंड, वन। मतलब ये दिखते तो सिर्फ एक कैरेक्टर की तरह है, बट ये होते मतलब ये दिखते तो दो कैरेक्टर या दो से ज़्यादा कैरेक्टर वाले हैं, लेकिन ये होते मतलब इसका जो लेंथ होता है वो ट्रीटेड किया जाता है सिर्फ एक, ठीक है। तो escape sequence बस इतना ही है। escape sequence के बारे में हमें सिर्फ इतना ही पढ़ना है, ठीक है। ये पांच escape sequence कैरेक्टर हैं जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं और मैंने इसके बारे में अच्छे से डिटेलिंग करके बता दिया और सबके बारे में एक एक एग्जांपल भी यहाँ पे मैंने लिख दिया है, ठीक है। यहाँ ये ये इस पर थोड़ा सा ध्यान देना बस। इस लाइन को मैं कमेंट बना के थोड़ा सा इसको हाईलाइट करना चाहूँगा, कैसे लेकिन करना वो मेरे को नहीं पता, लेकिन मैं I am trying इसको हाईलाइट करने का और ऐसे कर देने का। ये थोड़ा ज़रूरी है यार, ठीक है। ये लाइन थोड़ा सा ज़रूरी है, इसको पढ़ लेना एक बार। लो, ये हो गया कंप्लीट हमारा escape sequence. एक लगते ज़्यादा है अब, ठीक है। हाँ, तो ये हमारा हो गया escape sequence के बारे में, ठीक है। अगले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे किस चीज़ के बारे में, अगले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे डेटा टाइप के बारे में, कि जब हम लोग कोई भी वेरिएबल में कुछ स्टोर करते हैं तो वो क्या-क्या टाइप के होते हैं, ठीक है। उसके बारे में हम लोग ऑपरेटर के बारे में पढ़ेंगे, मतलब हम लोग कोई भी वेरिएबल के साथ क्या-क्या ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आगे आने वाले वीडियो में रिकॉर्ड होगा, और तब तक के लिए thank you.